गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हम कक्षा-4 के हिंदी की पाठ्य पुस्तक से पाठ-13 बांसुरी वाला के बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करेंगे। प्रश्न नंबर 1, पाठ बांसुरी वाला में बांसुरी एक वाद्य यंत्र है जो मुंह से बजाई जाती है, जिसमें अनेकों छेद होते हैं। अब आपको यह बताना है कि निम्न में वह कौन सा वाद्य यंत्र है जो मुंह से बजाया जाता है। विकल्प हैं हारमोनियम, गिटार, शहनाई, ड्रम। तो हमारा सही उत्तर होगा विकल्प ग, शहनाई। प्रश्न नंबर 2, जिस प्रकार ग्वाले गायें चराएंगे, किसान खेती करेंगे, चित्रकार चित्र बनाएंगे, तो जुलाहा निम्न में से क्या काम करेगा? विकल्प हैं जल लाएगा, झूला झुलाएगा, कपड़ा बनाएगा, पशु चराएगा। तो यहाँ पर हमारा सही उत्तर होगा जुलाहा कपड़े बनाएगा। हमें प्रश्न में दिए गए अन्य भी याद करने हैं, जैसे ग्वाले क्या करते हैं? ग्वाले गायें चराएंगे, किसान खेती करेंगे, चित्रकार चित्र बनाएंगे और जुलाहा कपड़ा बनाएगा। प्रश्न नंबर 3, बच्चा बांसुरी लाने की जिद करता है, वह अपनी इच्छा किसके सामने रख रहा है? विकल्प हैं भगवान के, द्रौपदी के, अम्मा के, बाबा के। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ग, अम्मा के। प्रश्न नंबर 4, बच्चा बांसुरी लेने व गाय चराने आदि की जिद करता है, निम्न में से वह कौन सी जिद है जो मथुरा को मामा के आतंक से मुक्ति दिलाती है? विकल्प हैं दुशासन का अंत, कंस का अंत, रावण का अंत, मेघनाथ का अंत। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ख, कंस का अंत, क्योंकि श्री कृष्ण के मामा कौन थे? कंस। प्रश्न नंबर 5, कृष्ण ने कंस को मामा कहा है। कृष्ण के मामा कौन थे? कंस। मामा माता का भाई होता है। तो कंस की बहन कौन थी? कंस की बहन यानी कि कृष्ण की माँ कौन थी? देवकी। विकल्प ख हमारा सही उत्तर होगा देवकी। प्रश्न नंबर 6, भगवान कृष्ण ने गीता का उपदेश अर्जुन को दिया था। गीता का उपदेश किसको दिया था? अर्जुन को। किसने दिया? भगवान कृष्ण ने। वह स्थान है कुरुक्षेत्र। कहाँ दिया? कुरुक्षेत्र में। कुरुक्षेत्र निम्न में से किस राज्य में है? विकल्प हैं पंजाब, हिमाचल, उत्तर प्रदेश, हरियाणा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प घ, हरियाणा।
प्रश्न नंबर सात, द्रौपदी पांडवों की पत्नी थी, लेकिन धृत के क्रीड़ा में ऐसे दांवों पर लगाकर पांडवों द्वारा हारा गया और कौरवों ने उसे जीत लिया। तदुपरांत कौरवों की तरफ़ से द्रौपदी का चीरहरण किसके द्वारा किया गया? विकल्प हैं दुर्योधन, दुशासन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ख, दुशासन। प्रश्न नंबर आठ, अर्जुन पांडव के वंशज थे। वे एक निपुण धनुर्धारी थे। जब कौरवों व पांडवों के बीच युद्ध के दौरान भगवान कृष्ण की निम्न में क्या भूमिका रही? विकल्प हैं कौरवों की तरफ़ से लड़े, युधिष्ठिर के रथ के सारथी रहे, भीम के रथ पर थे, अर्जुन के रथ के सारथी थे। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प घ, अर्जुन के रथ के सारथी थे। प्रश्न नंबर नौ, जब इंद्रदेव कुपित हो गए थे तो उन्होंने गोकुल वासियों को भारी आंधी तूफ़ान से बचाने के लिए छत खड़ी कर दी थी। निम्न में से उस पर्वत को अपनी उंगली पर उठाया था। आपको बताना है कि निम्न में से उस पर्वत का क्या नाम था। विकल्प हैं हिमालय, गोवर्धन, नीलगिरी, विंध्याचल। तो हमारा सही उत्तर होगा विकल्प ख, गोवर्धन। प्रश्न नंबर दस, जब कौरवों व पांडवों का युद्ध हो रहा था तब आमने सामने योद्धा युद्ध करने के लिए खड़े थे। क्या आप बता सकते हैं उनके बीच क्या संबंध थे? पाठ के अनुसार हमें यहाँ पर उनके संबंध पाठ के अनुसार बताने थे। तो विकल्प हैं रिश्तेदार, पड़ोसी थे, दोस्त थे, अपराधी थे। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प क, रिश्तेदार। प्रश्न नंबर ग्यारह, जब युद्ध कौरवों और पांडवों के बीच चल रहा था तब एक पांडव ने युद्ध करने से इनकार कर दिया था क्योंकि वह अपने रिश्तेदारों पर बाण नहीं चलाना चाहते थे। तब कृष्ण भगवान ने उसे निम्न में से किसका उपदेश दिया था? विकल्प हैं महाभारत का, रामायण का, गीता का, वेद व उपनिषदों का। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ग, गीता का।
प्रश्न नंबर बारह, पाँच पांडव थे जिनमें से एक थे अर्जुन। अर्जुन ने युद्ध न करने का निर्णय लिया। अर्जुन ने किसके समक्ष अपना निर्णय सुनाया? विकल्प हैं श्री कृष्ण, भीम, युधिष्ठिर, पितामह भीष्म। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प क, श्री कृष्ण। प्रश्न नंबर तेरह, जिस प्रकार धनुर्धारी का अर्थ है धनुष चलाने वाला, गाड़ी वाहक गाड़ी चलाने वाला होता है और घुड़सवार घोड़े की सवारी करने वाला होता है। इसी प्रकार क्या आप बता सकते हैं कि सारथी का क्या अर्थ होगा? आपके विकल्प इस प्रकार हैं: साथी, हाथी वाला, रथ हाँकने वाला, ऊँट गाड़ी वाला। तो यहाँ पर हमें सारथी का मतलब बताना है। तो सारथी में देखिए सा रथी, रथ है, तो यहाँ पर रथ हाँकने वाला विकल्प ग हमारा सही उत्तर होगा। यहाँ से हमें जो इससे अलग दे रखे हैं वो भी याद करने हैं। जैसे धनुर्धारी कौन होता है? धनुष चलाने वाला, गाड़ी वाहक गाड़ी चलाने वाला और घुड़सवार घोड़े की सवारी करने वाला। इसी तरह सारथी रथ हाँकने वाला। प्रश्न नंबर चौदह है, चीर का अर्थ है वस्त्र, अभिमान का अर्थ घमंड। तो क्या आप बता सकते हैं कि हर्ज शब्द का अर्थ निम्न में से क्या होगा? देखिए यहाँ पर चीर का अर्थ दे रखा है वस्त्र यानी कि कपड़े, अभिमान का अर्थ दे रखा है घमंड, और अब हर्ज शब्द का अर्थ पूछा है। विकल्प हैं हाथ, हज पर जाना, हानि या बाधा, हार जाना। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ग, हानि या बाधा। प्रश्न नंबर पंद्रह, ग्वाला गायों को चराने वाला होता है। यदि ग्वाले की पत्नी गायों को चराती हो तो उसे क्या कहते हैं? विकल्प हैं ग्वाली, ग्वालिन, पनिहारिन, गांव वाले। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ख, ग्वालिन। प्रश्न नंबर सोलह, दिन को दिवस या वार कहा जाता है। इसी प्रकार चीर के अन्य नाम निम्न प्रकार से हैं। जो चीर का नाम नहीं है उसे छांटो। यहाँ पर देखिए दिन का मतलब दिया है दिवस और वार। इसी प्रकार चीर का नाम यहाँ पर नीचे दिया गया है विकल्प में, और जो चीर का नाम नहीं है उसे हमें छांटना है। विकल्प हैं वसन, कपड़ा, वस्त्र, पटसन। यहाँ पर हम देखते हैं कि वसन, वस्त्र और कपड़ा सभी का मतलब एक ही होता है। चीर, वसन, वस्त्र, कपड़ा एक ही मतलब के होते हैं, लेकिन विकल्प घ पटसन सबसे अलग है, इसका मतलब चीर नहीं होता। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प घ पटसन। प्रश्न नंबर सत्रह, उपमा देते हैं जैसे दूध सा सफेद, गंगा सा पवित्र, हाथी सा मोटा, ऐसे ही पर्वत सा क्या होगा? विकल्प हैं काला, कोमल, छोटा, कठोर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प घ कठोर। प्रश्न नंबर अठारह, बांसुरी वाला कविता लिखी है। बांसुरी वाला कविता किसने लिखी है? विकल्प हैं सुभद्रा कुमारी चौहान, मैथिली शरणगुप्त, केशव प्रसाद पाठक, उपरोक्त में से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प क सुभद्रा कुमारी चौहान। प्रश्न नंबर उन्नीस, बांसुरी वाला कविता में अभिमानी किसे कहा गया है? विकल्प हैं अर्जुन, दुशासन, कृष्ण, नकुल। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ख दुशासन। तो आज इस वीडियो में हमने बांसुरी वाला पाठ के बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर किए हैं। आप इन प्रश्नोत्तरों को अच्छे से याद करें और अपनी कॉपी में लिखें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।